बेटा टिंकू, आज भूगोल का पाठ याद करके आए हो कि नहीं आए हो? हाँ गुरुजी, भूगोल के पहला पाठ याद कइके आवा हन पूरा, जहाँ से मन कहे हुआ से पूछो गुरुजी। अच्छा तो बेटा टिंकू, ये बताओ कि हमारी पृथ्वी गोल है कि चपटी है कि लंबी है बेटा? सही से बताओ, अगर सही उत्तर नहीं निकलेगा तो हमारा डंडा तुम्हारा खोपड़ी एक हो जाएगा, समझ में आया कि नहीं? अरे गुरुजी, तो तो हम याद ही किए हैं। पृथ्वी हमारी गोल होती है, गोल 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 होती है गुरुजी। ये तो खैर बताना आसान है कि गोल होती है बच्चा, लेकिन ये बताओ तुम कैसे सिद्ध करोगे कि पृथ्वी गोल होती है? ऐसा है गुरुजी, पृथ्वी हमारी माता है, इसलिए पृथ्वी गोल होती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है? क्या कहा? पृथ्वी हमारी माता है इसलिए गोल होती है? वो कैसे, जरा समझाओ तो, हमें समझ में नहीं आया सही से। ऐसा है गुरुजी, सबही कहत है जैसे जे कई माई बाप वैसे वो कई लड़का। तो ना गुरुजी, पृथ्वी हमारी माता है, हम पृथ्वी के लड़का बच्चा होई। जब हमार खपड़िया गोल है तो पृथ्वी गोल होए साहब, हमार कौन बड़ी भारी बात होई गे साहब। अच्छा बेटा, शाबाश शाबाश, लगता है भूगोल में बहुत तेज हो तुम। चलो ठीक है, अब हम गणित का तुमसे कुछ पूछते हैं तो बताते हैं। अरे गुरुजी, पूछो पूछो पूछो, गणित में तो हम चार गुना आगे हैं। चल अच्छा, बहुत आगे है तो चल दो का पहाड़ा सुना जल्दी से बिना रुके हुए, नहीं तो खोपड़ी में छेद कर दूंगा मारे डंडा के।
अच्छा गुरुजी सुनो फिर पहाड़ा। दो एकम दो एकम दूनी चार दूनी चार। गुरुजी बीमार गुरुजी बीमार गुरुजी बेकार गुरुजी बेकार। टकनी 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 आए रे दैया आए रे दैया। अच्छा बेटा तो ये है दो का पहाड़ा है। घबराओ नहीं बेटा, अभी मैं तुम्हारी बताता हूँ। अरे राजो गुरु जी राजो गुरु जी हड्डी गड्डी टूट गए राजो गुरु जी मर जावे राजो गुरु जी।